नीतीश जी भारत का रोल मॉडल है। नीतीश जी पहला व्यक्ति है जिन्होंने आरक्षण का दायरा बढ़ाया है, जातीय जनगणना बनाया है और प्रधानमंत्री का चेहरा है, इसलिए उनकी छवि को धूमिल करने के लिए इस तरह से बेबुनियादी आरोप लगाया जा रहा है। इनको इतनी अगर चिंता थी तो बेटियाँ तीन महीना तक कपड़ा भी नहीं मिल रहा था, निर्वस्त्र होकर मणिपुर में घूम रही थी, खुलेआम सड़कों पर बलात्कार पुलिस के सामने हो रहा था। दोनों जगहों पर आप गठबंधन की सरकार, दोनों सरकार भारतीय जनता पार्टी की थी। क्या उस समय उस समय इनको शर्म नहीं आया? जब उस समय शर्म नहीं आया स्मृति ईरानी जी को, जहां बेटियों के साथ रासलीला बताकर, रासलीला दिखाकर जो करता हो, राम रहीम जो करता हो, आप कांची काम कोठी में होता हो, जहां बेटियों को देवदासी बनाया जाता हो, आप बताओ इस अश्लीलता की बात नहीं करोगे? क्या अश्लीलता है कि नहीं तिवारी जी, जो कल तक आप बेटियों को लहंगा को रिमोट से उठाते थे, क्या अश्लीलता आपको दिखाई नहीं देता? ये जो एक नया बाबा अभी आया है, जो अभी बेटियों को कहता है कि ये, ये खाली प्लॉट है, बताओ ये अश्लीलता है कि नहीं है? ये बताओ प्रधानमंत्री जी, लोग जूते डंडे लेके खड़े हैं, चुनाव में बहिष्कार किया जा रहा है, कुर्सियां फेंकी जा रही है, फिर भारतीय जनता पार्टी सफाया कैसे हो रही है? भारतीय जनता पार्टी की विदाई कैसे हो रही है? 2024 के बाद जो सरकार आएगी, जो भारत का चौथा स्तंभ, संविधान के चौथा स्तंभ का मीडिया बनेगा, वहां भी इनके हिसाब किताब चुकते किए जा रहे हैं, जो देश की समस्या को नहीं बता करके MODI का सूट बूट दिखाने का काम कर रहा है।
नमस्कार, मैं NOORJAHAN और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ। जिस तरीके से जो नीतीश कुमार जी हैं, माननीय मुख्यमंत्री, उन्होंने विधानसभा में किस तरीके से अश्लीलता फैलाई है, अश्लील बयान दिया है, महिलाओं के ऊपर उन्होंने इतना, अ, बयान दिया है और, अ, अश्लीलता फैलाई है, उसी को लेकर हम बातचीत करेंगे। हमारे साथ इधर इस तर, अ, बातचीत करने के लिए मौजूद है राजेंद्र यादव जी, तो इन्हीं से हम बात करेंगे। जिस तरीके से नीतीश कुमार ने अश्लीलता भरा बयान दिया है, उस पर क्या कहेंगे आप?
बहुत बहुत धन्यवाद नूर जी। देखिए, मैं स्पष्ट रूप से आपको बता दूं कि भारतीय जनता पार्टी के लोग आज कहीं इस्तीफा मांग रहे हैं और कुछ लोग सफाई देने की बात कह रहे हैं। तो हमको तो बड़ा अफसोस है कि नीतीश जी जैसे सुलझे हुए एक, एक आदर्शवादी व्यक्ति, चरित्रवान व्यक्ति, ईमानदार आदमी ने माफी मांग लिया, लेकिन जो व्यक्ति जो खासकर अश्लीलता का आविष्कारक है, अश्लीलता का जनक है, उसने तो आज तक कभी जबान भी नहीं खोली और एक शब्द भी आज तक माफी पर अपनी सहमति नहीं जता सका। जिसका घर शीशा का होता है वो कभी दूसरे घर पे पत्थर नहीं मारते। नरेंद्र MODI जी से मैं पूछना चाहता हूं, नरेंद्र MODI जी, आपका कौन सा हक बच जाता है कि नीतीश कुमार जी का आप इस्तीफा मांगे और नीतीश जी का आप बयान पर टिप्पणी करें?
तो उनका ऐसा अश्लील बयान था तो उस पे तो बोलना उनका सही था ना?
नहीं नहीं, मैं आपसे भी मैं कहता हूं कि प्रधानमंत्री जी से पीएमओ कार्यालय में आप पत्र लिख लो और आरटीआई के माध्यम से आप मांग लो जानकारी कि भारत का PARLIAMENT, भारत की सबसे बड़ी पंचायत ने यह निर्णय लिया है कि बच्चों को 12 साल के ऊपर के बच्चों को सेक्स की जानकारी पाठ्यक्रम में जोड़ा जाए। ये बात अगर मैं झूठ बोल रहा हूं तो आप पता लगाइए।
लेकिन इस तरीके से विधानसभा में बोलना कहाँ तक सही है?
आप मेरी बात को सुनो मिस नूर, मैं कह रहा हूं एक बात मेरी सुनना, विधानसभा में नहीं PARLIAMENT में बात आई है। मैं और दूसरी बात कह रहा हूं, आप अपने सिलेबस में बारहवीं में, आप अपने पांचवी छठवीं के बाद अगर बायोलॉजी पढ़ती होगी तो आप बायोलॉजी में जरूर पढ़ती होगी कि, कि जो बायोलॉजिकल फैक्ट है, जो वैज्ञानिक सत्य है, उसे कोई झूठला नहीं सकता है। नीतीश कुमार जी ने कोई और दूसरी बातें नहीं कही है। मुझे जो आज हमारा जन्म हुआ है, हमारे भी जन्म हुआ है, माँ के पेट से जन्म हुआ है। सारा दुनिया जानता है कि पुरुष और पुरुष और स्त्री एक दूसरे के शुक्राणु और एक दूसरे के अंडाणु, ये दोनों जब मिलते हैं तब हमारा जन्म होता है, ये दुनिया जानती है। नीतीश जी ने ऐसा क्या कह दिया जिससे लोगों को भावना आहत हो गया?
तो इस चीज को सिखाने के लिए
मैं, मैं, मैं स्पष्ट रूप से बताना चाहता हूं, सुनिए मेरी बात को। नीतीश जी ने यही बात कहा कि आज जो खासकर प्रजनन का दर है, जो महिलाएं खासकर अशिक्षित होने के कारण, महिलाओं को ज्ञान कम होने के कारण, महिलाओं को पढ़ाई कम होने के कारण इस तरह का प्रजनन बढ़ गया है। इस तरह की, इस तरह का जो खास करके हम प्रतिबंध नहीं लगा पा रहे हैं क्योंकि बेटियां जागरूक नहीं है, महिलाएं जागरूक नहीं है। उसमें कुछ बातें उन्होंने जो हिंदी में बोलने के क्रम में, नीतीश जी कोई साधारण आदमी नहीं है। नीतीश जी आप पता लगा लीजिए एनआईटी का स्टूडेंट है जिस पर भारत गर्व करता है। ये वही नीतीश कुमार जी हैं जो रोल मॉडल बनाया, जनगणना के बाद भारत का रोल मॉडल बना। और दूसरी बात ये भी मैं आपको जानकारी दे दूं कि आज भारत में आरक्षण का दायरा अगर बिहार प्रदेश से बढ़ा, उसका पहला नायक अगर भारत में है, पैंसठ परसेंट आरक्षण सर्वसम्मति से पास कराने वाला, उसका नाम श्री नीतीश कुमार जी है। इन पर पर्दा डालने के लिए, इनके कामी कार्यों पर पर्दा डालने के लिए ये पूरे देश में हाय पैवा मचा रहे हैं। तो आपसे मैं कहता हूं, जरा मनोज तिवारी से इंटरव्यू ले लेते और उनसे मैं पूछ लेता, क्या अश्लीलता है कि नहीं तिवारी जी, जो कल तक आप, आप फिल्म सेंसर बोर्ड आपको परमिशन देता था और, और फिल्में निकालते थे जिसमें आप गाते थे, बेटियों को लहंगा को रिमोट से उठाते थे, क्या अश्लीलता आपको दिखाई नहीं देता? क्या अश्लीलता नहीं दिखाई देता? जहां नरेंद्र MODI जी जाकर के जा करके जे आपको ये जो एक नया बाबा अभी आया है, कौन बाबा है जिन जो, जो अभी बेटियों को कहता है कि ये एक खाली प्लॉट है, बताओ ये अश्लीलता है कि नहीं है? ये बताओ प्रधानमंत्री जी, जहां आप नतमस्तक होते हो वहां आपका इस देश का बाबा, बताओ इस देश में आप ही जिनके शरण में आसाराम के आपके शरण में रहे हो, जहां बेटियों के साथ रासलीला बताकर रासलीला दिखाकर जो करता हो, राम रहीम जो करता हो, आप कांची काम कोठी में होता हो, जहां बेटियों को देवदासी बनाया जाता हो, आप बताओ इस अश्लीलता की बात नहीं करोगे? क्या आपकी आंख के सामने बारह साल आठ साल के बच्चे यूट्यूब पर बलगर फिल्में देख रहे हैं, यूट्यूब पर नग्न तस्वीर देख रहे हैं, फेसबुक और यूट्यूब पर जो आ रहा है, कोई देश नहीं दुनिया ये बात को जानती है। क्या क्या उस बीएफ के बाद इस पर चिंता नहीं होती? नीतीश कुमार की एक छोटी सी बात से दुख नहीं होता है आपको?
तो उसको शिक्षा देने के लिए शिक्षिका है बनाई गई है, वो देंगे।
नीतीश जी, नहीं नहीं, शिक्षा के लिए नहीं। मिस नूर मिस नूर, मैं कह रहा हूँ, इनको इतनी अगर चिंता थी तो बेटियाँ तीन महीना तक कपड़ा भी नहीं मिल रहा था, निर्वस्त्र होकर मणिपुर में घूम रही थी, खुलेआम सड़कों पर बलात्कार पुलिस के सामने हो रहा था। दोनों जगहों पर आप गठबंधन की सरकार, दोनों सरकार भारतीय जनता पार्टी की थी। क्या उस समय उस समय इनको शर्म नहीं आया? जब उस समय शर्म नहीं आया स्मृति ईरानी जी को, जहाँ महिला बाल कल्याण मंत्री है, महिलाओं को इज्जत की, आबरू की रक्षा करने की जिनकी जिम्मेदारी है, एक रति न स्मृति ईरानी और न प्रधानमंत्री जी जहां वहां पर गए, न मणिपुर गए, न और कई कई राज्यों में कह रहा हूं, न कानपुर देहात गए। आप कहां गए जहां बेटियों के ऊपर अत्याचार हुआ है? बताओ, आपकी आंख के सामने ही बड़ा अफसोस होता है।
लेकिन भाजपा ही सबसे सम्मानित पार्टी है, उन्होंने महिलाओं की सुरक्षा पे इतना ध्यान दिया है।
अब तो महिलाओं के सुरक्षा पर अगर होता है तो ब्रजभूषण कौन पार्टी में है जो रेसलर बेटियों के साथ बलात्कार करता है, रेसलर बेटियों की इज्जत लूटने वाला महीनों आंदोलन चलने पर भी अगर वो आदमी कहीं मिलता है रेप का आरोपी तो नरेंद्र MODI के पीठ के पीछे खड़ा रहता है। कौन दे रहा है उनको प्रोटेक्शन? इसलिए भारतीय जनता पार्टी और संघ परिवार को यह हक नहीं बनता है कि नीतीश कुमार जी, नीतीश कुमार जी भारत का रोल मॉडल बने हैं, भारत का रोल मॉडल बिहार बना है, जिससे सीना ऊंचा किया है।
भारत का रोल मॉडल ऐसी बात करेगा तो कहाँ से रोल मॉडल मानेंगे उसे?
कह रहे हैं कि आपसे फिर आप तो कम से कम ऐसी सवाल नहीं करिए। आपको मैं खासकर कहता हूं, आप भी जहां आप बैठी हैं, पत्रकारिता को जिसने खत्म कर दिया, आप ये तो कम से कम पूछ रही हैं, आप तो सवाल हमसे पूछ रही हैं, नीतीश कुमार जी के सवाल पे कर रही है, लेकिन इस देश की मीडिया जो आज तक है, जी न्यूज है, ये आप स्टार भारत है, बताओ ये कहाँ गोदी मीडिया है जो सिर्फ सूट बूट दिखा रहा है, जो कभी मणिपुर नहीं दिखाया, पूरे देश को कभी नहीं बताया, कभी नूह नहीं दिखाया, कभी आपको कानपुर देहात नहीं दिखाया, कभी सहारनपुर नहीं दिखाया। आप बताओ वो क्या दिखा रहा है देश में? तो अगर मीडिया कुछ बची है तो हमारे और नीतीश कुमार जी जैसे लोग, इस देश में सेकुलर विचारधारा के जो लोग हैं, इस देश में समाजवादी सोच के जो लोग हैं, उनके वजह से ही आज आप खड़े हैं, आपकी ये मीडिया खड़ी है, क्योंकि हम आपकी मीडिया के श्रोता हैं, हम आपको सुनते हैं, हमने उनको भी इनकार कर दिया है। आज मीडिया भी सच्चाई नहीं बता रही है।
लेकिन हम तो सच्चाई दिखा रहे हैं ना, और आप उन्हीं को डिफेंड करने में लगे हुए हैं।
हम आपकी सच्चाई को सम्मान करते हैं, आप जो कह रही है मैं इसको भी सम्मान करता हूं, लेकिन आपको देश में जानिए कि आपके, आपके भारत में बेटियों के साथ क्या-क्या नहीं हुआ है। आपको मैं कितना उपमा दिया, आप कौन सी जगह भारत है जहां बेटियां सुरक्षित है, जहां बेटियों को अधिकार दिया। आज बेटियों को 50% आरक्षण था, आरक्षण देना था। और सुनिए,
आरक्षण देने से क्या होगा? आप जब तक रोजगार नहीं देंगे, आरक्षण से क्या होता है?
हम कह रहे हैं रोजगार जो व्यक्ति बेच देगा, रोजगार खत्म कर देगा, रोजगार ADANI अंबानी के कदमों में डाल देगा, वो आदमी रोजगार कहाँ देगा? लेकिन संविधान तो दो करोड़ रोजगार आप ही मुझे बता दीजिए कि दो लाख भी रोजगार बताने के लिए भारतीय जनता पार्टी के पास कुछ नहीं है।
दो करोड़ रोजगार दिया है उन्होंने।
दो लाख का आंकड़ा इनके पास नहीं है। जब नौ साल में दो लाख का आंकड़ा नहीं दे सका भारतीय जनता पार्टी, क्योंकि इनके पास कोई उपलब्धि नहीं है। लोग जूते डंडे लेके खड़े हैं, चुनाव में बहिष्कार किया जा रहा है, कुर्सियां फेंकी जा रही है, चार राज्यों से सफाया हो गए हैं और अभी पांच राज्यों का चुनाव हो रहा है, सात राज्यों का उपचुनाव हुआ है, तो फिर भारतीय जनता पार्टी सफाया कैसे हो रही है, भारतीय जनता पार्टी की विदाई कैसे हो रही है? इसलिए मैं आपको स्पष्ट रूप से मैं बता दूं, हताशा में, हताशा में बैठा है भारतीय जनता पार्टी। और नीतीश कुमार जी पे मैं फिर से कह रहा हूं, नीतीश कुमार जी पे उंगलियां उठाने से पहले अपने आप को पहले देखो कि मैं कितना, मैं कितना अच्छा हूं। नीतीश जी भारत का रोल मॉडल है, नीतीश जी पहला व्यक्ति है जिन्होंने आरक्षण का दायरा बढ़ाया है, जातीय जनगणना बनाया है और प्रधानमंत्री का चेहरा है, इसलिए उनकी छवि को धूमिल करने के लिए इस तरह से बेबुनियादी आरोप लगाया जा रहा है, जिसका मैं निंदा करता हूं। भारतीय जनता पार्टी होश में रहे और गोदी मीडिया को भी चेतावनी देना चाहते हैं, आने दो, 2024 के बाद जो सरकार आएगी, जो भारत का चौथा स्तंभ, संविधान के चौथा स्तंभ का मीडिया बनेगा, वहां भी इनके हिसाब किताब चुकते किए जा रहे हैं, जो देश की समस्या को नहीं बता करके MODI का सूट बूट दिखाने का काम कर रहा है।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये थे हमारे साथ राजेंद्र यादव जी। तो इनसे हमने बातचीत करी, ये बता रहे हैं जो नीतीश कुमार जी हैं वो रोल मॉडल हैं, सबसे पहले व्यक्ति जिन्होंने जातीय जनगणना कराई है और देश के प्रधानमंत्री का चेहरा भी नजर आ रहा है उनमें। तो आप इनकी बात से कितना सहमत हैं, मैं ज़रूर बताइएगा और देखते रहें JANHIT AWAZ.